गंगानगर के अनूपगढ़ से है, जहां लॉकडाउन के चलते भारत विकास परिषद की ओर से बेसहारा गौवंश की सेवा की जा रही है। दरअसल लॉकडाउन के चलते बेसहारा गौवंश को चारा नहीं मिल रहा था और ऐसे में परिषद ने बेसहारा गौवंश को चारा उपलब्ध करवाने का बीड़ा उठाया है। आपको बता दें कि भारत विकास परिषद पिछले कई वर्षों से गरीब कन्याओं की शादी में भी अपनी सेवाएं दे रहा है।
जो मेरे पीछे आप देख रहे हैं, यह अनूपगढ़ के एंटी कोरोना कमांडो है। इन कमांडो जो है पिछले 25 दिनों से इस आपदा की घड़ी के अंदर लगातार अपनी जो है सेवाएं दे रहे हैं। यह कमांडो अनूपगढ़ के अंदर जहां जो है जरूरतमंदों तक राहत पहुंचा रहे हैं, उन्होंने उसके साथ साथ यह भी बीड़ा उठाया है कि जो अनूपगढ़ के अंदर जो गोवंश है उसको भी भूखा नहीं रहने दिया जाएगा। और ये तूड़ी चारा जो उपलब्ध करवा रहे हैं, हमारे साथ भारत विकास परिषद के अध्यक्ष राजेंद्र गौड़ा, ये इंसान सर क्या कहेंगे इसके बारे में?
परिषद परिवार ने ये बीड़ा उठाया है कि कोई भी गोवंश शहरी क्षेत्र में हो या शहर के साथ लगता हुआ क्षेत्र हो, सभी को आप लोगों के सहयोग से, जन सहयोग से चारा उपलब्ध करवाया जाएगा। और ये लगातार लॉकडाउन के दौरान जब से लगा है, ये सेवा लगातार निरंतर जारी है और जब तक लॉकडाउन रहेगा परिषद परिवार सभी जन के सहयोग से चारा उपलब्ध करवाएगा। और परिषद परिवार द्वारा चारा स्थल की सफाई करने के बाद उस स्थान पे गोवंश के लिए चारा डाला जाता है।
राजेंद्र जी ने बताया अनूपगढ़ के अंदर जहां भी कोई जो बेसहारा गोवंश है उन तक जो है इनकी टीम जो है लगातार पिछले 25 दिनों के अंदर इस आपदा की घड़ी के अंदर जो है चारा पहुंचाने का प्रयास कर रही है, ताकि कोई भी जो है आमजन के साथ साथ जो है गोवंश भी है वो भूखा नहीं सोए। कैमरामैन रवदीप के साथ मलकीत सिंह, A1TV, अनूपगढ़।